<coughs> हाँ तो बच्चों शुरू करें बफर। तो आप सबके दिमाग में बफर का नाम सुनते ही बहुत सारे पॉइंट्स आ चुके होंगे कि बफर किस तरह से हमें पढ़ना है। तो पहले ही मैं बता दूं, मैं काफी डेप्थ में आपको पढ़ाने जा रहा हूं, लॉजिकल और पूरा कंसेप्चुअली हम इसको एक एक करके समझेंगे। तो शुरुआत से करते हैं कि बफर में मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या और कैसे। तो सबसे पहले तो मैं डेफिनेशन समझाऊंगा आपको, what is buffer, फिर उसके बाद टाइप्स ऑफ बफर, यानी बफर किस तरह से हम क्लासीफाइड कर रहे हैं, how can they work buffer, यानी why a buffer solution become buffer, हम यहाँ डिस्कस करेंगे how can they work. Next, calculations of pH of buffer, यानी कोई भी Buffer Solution है उसकी क्या पीएच होगी वो हमें यहाँ देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हेंडरसन हैसलबैच इक्वेशंस को आप देखने को मिलेगा। पीएच रेंज ऑफ बफर, यानी बफर की पीएच रेंज क्या है वो हम समझेंगे यहाँ पर। कैपेसिटी, बफर कैपेसिटी हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे। कैलकुलेशंस ऑफ पीएच, या ये कहा जाए calculations of change of pH when at some amount of acid और बेस, ये हम पढ़ेंगे calculation of change of pH of buffer. फिर उसके बाद पढ़ेंगे हम प्रॉब्लम्स प्रैक्टिस, यानी किस तरह से क्वेश्चंस को हम स्टार्ट करते हैं और काम बहुत आसान कर देंगे। तो देखिए बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, कैसे ये है, बहुत अच्छी नॉलेज मैं आपको देने वाला हूं, करते जाओ बस। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला वाला टॉपिक हम बात कर रहे हैं Buffer Solutions. हेडिंग डाल लीजिए Buffer Solutions. देखिए शुरुआत से ही मुझे एक ऐसा सॉल्यूशन चाहिए था जिसके अंदर पीएच बहुत आसानी से चेंज ना हो। समझना, एक ऐसा सॉल्यूशन चाहिए जिसमें कुछ अमाउंट अगर मैं एसिड मिला दूं या कुछ अमाउंट मैं बेस में मिला दूं तो पीएच अचानक से चेंज ना हो, बहुत कम अमाउंट में चेंज हो, तो वो रेसिस्ट करे। तो इसीलिए Buffer Solution की डेफिनेशन वही है कि ये वही सॉल्यूशन है जो एसिड या बेस मिलाने पर पीएच चेंज को रेसिस्ट करती है। तो हेड डेफिनेशन यही है हमारे पास, लिखिए buffer solutions is the solutions, buffer is solutions which resist the change of pH on adding some amount of strong acid or strong base। अब strong acid, strong base, weak acid, weak base, कुछ भी मिलाओ वो रेसिस्ट करती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास एक सॉल्यूशन है जिसकी पीएच इस समय 7 है, क्या है, 7 है, और ये नॉन बफर है, नॉन बफर है और आपने इसमें एसिड मिलाया तो सीधा पीएच क्या हो जाएगा, कुछ हो जाएगा 1 2 के बीच में आ जाएगा। और अगर आपने इसमें बेस मिलाया, स्ट्रॉन्ग बेस, तो पीएच क्या हो जाएगा, आप समझ रहे हैं 13 14 के बीच में चला जाएगा। लेकिन अगर यही बफर होता और पीएच 7 होती और आप इसमें एसिड मिलाते तो पीएच आपके पास 6 और 7 के बीच में रहता, और बेस मिलाते तो पीएच आपके पास 7 और 8 के बीच में रहता। यानी मैं ये कहना चाह रहा हूं इस एग्जांपल से कि एसिड मिलाने से पीएच चेंज होती है, लेकिन उस अमाउंट में नहीं होती है जिस अमाउंट में होनी चाहिए थी। यही प्रॉपर्टी बफर को बताती है। समझ में आ गया? तो first definitions of buffer is that. Second definitions पहले एक बार लिख लो, फिर पहले एक बार समझ लो, फिर एक साथ लिखिएगा। तो सेकंड डेफिनेशंस क्या होगी? एनसीईआरटी की डेफिनेशंस है, buffer is mixture of weak acid and conjugate salt of it, conjugate salt of it with strong base, with strong base। यानी हम यहां पर बात कर सकते हैं CH3COOH plus इसका किसी भी स्ट्रॉन्ग बेस के साथ सॉल्ट होगा तो वो ये होगा NaOH के साथ, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन एक बफर है। दूसरी डेफिनेशंस, तीसरी definitions, buffer solutions, buffer is mixture of weak base and conjugate salt of it with strong acid। जैसे एग्जांपल ले रहे हैं, वीक बेस NH4OH और इसका सॉल्ट NH4Cl, ये बफर है। लेकिन इन दोनों या तीनों ही डेफिनेशन से हमें ये तो पता चलता है बफर क्या है, लेकिन ये नहीं पता चलता कि वाई बफर बिकम बफर। उसके लिए आपको डेफिनेशन चाहिए रहेगी SUNIL LAKHOTIA डेफिनेशंस। तो ये स्टैंडर्ड डेफिनेशंस क्या है उसको समझेंगे हम। तो पहले आप ये समझ लीजिए इसको हम क्या बोलेंगे, strong base and also known by known by acidic buffer, acidic buffer क्योंकि एसिड इसके अंदर रखा हुआ है, एसिडिक बफर, और and also known by basic buffer. और एक और डेफिनेशन है, buffer is salt of weak acid and weak base. Example CH3 COONH4, क्योंकि वीक एसिड है वीक बेस है, NH4 CN weak acid है, CN weak acid से आया है और NH4 weak base से आया है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, and also known by neutral buffer. ये आपके पास रहा बफर। बफर की आपने अलग अलग डेफिनेशंस पढ़ी, एक बार मैं रिवाइज करा रहा हूं, आप लिखते भी जाएं। Buffer is solution which resists the change of pH on adding some amount of strong acid, strong base, weak acid, weak base, ठीक है, और वीक एसिड और वीक बेस। नेक्स्ट, अगर कोई सॉल्यूशन है जो नॉन बफर है, उसमें आप एसिड मिलाएंगे तो पीएच बहुत तेजी से चेंज होगी, 1-2 की रेंज में पहुंच जाएगी, या बेस मिलाएंगे तो पीएच 13-14 के अमाउंट में चेंज हो जाएगी। लेकिन अगर Buffer Solution है, पीएच 7 रख रहा है और एसिड मिलाएंगे तो बहुत ज़्यादा खास फर्क नहीं पड़ेगा, और बेस मिलाएंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, खास फर्क पड़ेगा लेकिन खास फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये तो रही बफर की डेफिनेशंस। लिखें इसको। देखिए आपने जो ये अलग अलग तरह की फोर्थ डेफिनेशंस करी है, इसमें एक क्वेश्चन बन सकता है, कैसे अभी तक, वो ये है कि आपसे ये पूछा जा सकता है, example number of buffer solutions, buffer solution generate by NaOH and H3PO4। H3PO4 और NaOH से कितने अलग अलग तरह के बफर आपको देखने को मिलेंगे, तो मैं आपको बता दूं, सॉल्यूशन करते वक्त आप बना सकते हो कि जब आप H3PO4 की रिएक्शंस NaOH के साथ कराएंगे तो क्या बनेगा आपके पास, NaH2PO4 plus H2। तो ये वीक एसिड हो गया और ये उसका कॉन्जुगेट सॉल्ट हो गया। क्या ये एक बफर है? तो ये आ गया first buffer, conjugate acid and its salt. फिर दूसरा, क्या NaH2PO4 में H plus अभी भी है? हाँ है। क्या ये एक एसिड का काम भी कर सकता है? हाँ। क्या ये एक बेस का काम कर सकता है? हाँ। लेकिन अगर ये एसिड का काम करता है तो NaH2PO4, एक बार और NaOH मिलाया आपने, H plus देना बेस है, सॉरी H plus देना एसिड है, इसने H plus दिया, Na2HPO4 plus H2O। तो ये इस जगह किसका काम कर रहा है? इस जगह इस रिएक्शन में एसिड का या बेस का? एसिड का, पक्का। तो कभी ये जो भी ऐसे एसिड होते हैं जो पॉलीप्रोटिक होते हैं, इनके एनायन जो बनते हैं वो एसिड और बेस दोनों कर सकते हैं, इसीलिए इस तरह के एनायन को हम बोलते हैं एम्फोटेरिक सॉल्ट। क्या बोलते हैं? एम्फोटेरिक। ये एसिड भी बन सकते हैं, बेस भी बन सकते हैं। ये H plus लेके इसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, और H plus लेना क्या काम है? बेस का। और ये H plus दे भी सकते हैं, एसिड भी हो सकते हैं। इस जगह ये एसिड और बेस का काम कर रहे हैं, तो ये एसिड हो गया, ये बेस बन गया, तो ये सेकंड बफर हो गया। क्या और भी बफर बन सकता है? हाँ, Na2HPO4 अभी भी एक एसिड दे सकता है, बस लेने वाला चाहिए। और क्या बन जाएगा? Na3PO4 plus H2O। ये हमारे पास फिर एक और थर्ड नंबर का बफर हो गया, थर्ड बफर। तो यहां आपका आंसर जाएगा थ्री टाइप्स के बफर होंगे, क्योंकि अब ये जो सॉल्ट बना है इसके पास एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, तो बताओ क्या ये एम्फोटेरिक सॉल्ट कहलाएगा? नहीं। क्या ये कहलाएगा? हाँ। क्या ये कहलाएगा? हाँ। क्या ये कहलाएगा? नहीं।
तो बस अभी हमारे पास एक चीज आई है और ये है कि अगर किसी भी एसिड्स के अंदर, पॉलीप्रोटिक एसिड के अंदर एन प्रोटॉन डोनेशन की टेंडेंसी है तो नंबर ऑफ बफर कितने बनेंगे? एन। समझ में आ रहा है? तो आप ध्यान से सुनिएगा, H2SO4 कितने बफर बना सकता है? गलत, क्योंकि H2SO4 एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, बफर वीक एसिड और उसका कॉन्जुगेट से बनता है, तो दो नहीं बनाएगा, जीरो बनाएगा H2SO4 खुद से। अब बताइए H3PO4 कितने बनाएगा? 3। H2CO3 कितने बनाएगा? 2। समझ में आ रहा है? COOH कितने बनाएगा? 1। सक्सेनिक एसिड कितने बनाएगा? 2। ब्यूटेनोइक एसिड कितने बनाएगा? 1। ब्यूटेनोइक 1 बनाएगा, क्योंकि CHC COOH के साथ C3H7 जुड़ा हुआ है बस। ब्यूटेनोइक एक ही COOH रखता है। Succinic acid 2, oxalic acid 2, carboxylic acid 2। तो आप ये देख लेना कितने COOH group है उसमें, वो आपकी ऑर्गेनिक की नॉलेज है, वो आपको ऑर्गेनिक में अच्छे से देखने को मिलेगी कितने COOH है। फिलहाल अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि find number of buffer solution in following, तो आप जल्दी से बताएं। दूसरा example, find number of buffer solutions by of following by NaOH। NaOH के द्वारा नीचे से कौन से कितने बफर बनाएगा। अब आपके पास आंसर्स लिखने, कंपाउंड में यहां लिख रहा हूं, ये सीरियल नंबर आपके पास आ गए फर्स्ट, और नंबर ऑफ Buffer Solutions आपको बताने। H2CO3, H3PO4, H3PO3, RCOOH, HCN, H2SO4, COOH COOH oxalic acid. चलिए आप मेरे को जल्दी जल्दी बताइए कितने बना सकता है, कितने बना सकता है, कितने बना सकता है? दो। इसमें दो ही हाइड्रोजन एसिडिक है, ये आपके लिए स्टार पॉइंट है, ध्यान रखना। सिर्फ दो हाइड्रोजन एसिडिक होती है H3PO3 में, वही हाइड्रोजन एसिडिक होती है जो ऑक्सीजन से जुड़ी हो। फास्फोरस, एक हाइड्रोजन यहाँ पर फास्फोरस से जुड़ी हुई है और फास्फोरस से जुड़ी हुई हाइड्रोजन एसिडिक नहीं होती। यहां पर एक 0। H2SO4 strong acid है, बफर नहीं बनाएगा। HNO3 0 बनाएगा, HNO3 भी, क्योंकि बफर एक वीक एसिड और उसका कॉन्जुगेट होता है। मैं बार बार बोल रहा हूं, आपको ध्यान रखना है, लिखें इसको। अब देखो मैं फिर बोल रहा हूं, हाइड्रोजन जितने हाइड्रोजन हो उतने बफर बनेंगे, ये लैंग्वेज गलत है। आपका आंसर होना चाहिए नंबर ऑफ एसिडिक हाइड्रोजन कितने हैं, और एसिडिक हाइड्रोजन वो हाइड्रोजन होती है जो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ी हो, अटैच हो, जैसे हैलोजन और ऑक्सीजन ग्रुप के एलिमेंट्स और नाइट्रोजन। तो देखिए अगर ऐसे देखा जाए तो CH4 में कितनी हाइड्रोजन है? 4, लेकिन एक भी हाइड्रोजन एसिडिक नहीं है, तो ये कितने बफर बनाएगा? 0 बनाएगा ही नहीं। CH3 अगर हम बात करें फिनोल, कितने बफर बना सकता है ये? एक, क्योंकि एक हाइड्रोजन इसके पास क्या है? एसिडिक है, पक्का। तो हमारे पास ये एक छोटा सा पॉइंट होना चाहिए, बात को समझो, और ये हाइड्रोजन एसिडिक होनी चाहिए और कोई बड़ी बात नहीं है। चलो ठीक है, आपने कर लिया। यानी कि अगर मेरे से डेप्थ में पूछा जाए और ज्यादा, तो हाइड्रोजन इतनी ज्यादा एसिडिक होनी चाहिए कि वो वाटर से ज्यादा एसिडिक हो, सही है ना। आज अगर हम ROH को लेंगे, सिंपल अल्कोहल को लेंगे, फिनॉल को नहीं, तो ये हाइड्रोजन वाटर से ज्यादा एसिडिक नहीं है, अल्कोहल से वीक, अल्कोहल वाटर से वीक है एसिड, तो क्या ये बफर बनाएगा? नहीं। तो आपको फिर मैं बोल रहा हूं, आप मेरी बात को ध्यान से सुनिए, वो सारी हाइड्रोजन एसिडिक है जो ऑक्सीजन से जुड़ी हुई है, ये मेरी पहली डेफिनेशन थी। लेकिन ऑक्सीजन का जो सेकंड वैलेंसी है वो किसी विड्रॉइंग ग्रुप से जुड़ा भी होना चाहिए, यानी ये नहीं कि आर से जुड़ा हुआ है तो उसकी एसिड हाइड्रोजन क्या हो जाएगी, कम एसिडिक हो जाएगी। यानी ये एक और बात आपके पास क्लियर होना चाहिए कि attach hydrogen is more acidic than water. और आपको कैसे पता चलेगा, इसके लिए पूरा आपको थोड़ा सा ऑर्गेनिक की नॉलेज रखनी पड़ेगी, एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ जो मैंने पहले आपको पढ़ाया है, वहां पर इंडक्टिव इफेक्ट, रेजोनेंस इफेक्ट, उन सब की जरूरत पड़ेगी। तो आप अब क्या समझे हो, वो सारी हाइड्रोजन जो वाटर से ज्यादा एसिडिक है, वो बफर बनाती है। समझ में आ गई? क्या ये हाइड्रोजन एसिडिक है वाटर से ज्यादा? हाँ, क्योंकि यहाँ रेजोनेंस था। ये हाँ, क्योंकि ये कार्बन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और यहां पर रेजोनेंस भी देखने को मिलेगा कम। ये कुछ ज्यादा ही हो गई, बहुत ज्यादा भी नहीं चाहिए और बहुत कम भी नहीं चाहिए। ये हाँ, ये हाँ, ये हाँ। तो कुल मिला के आपने क्या पढ़ा बफर के लिए? आपको एसिडिक हाइड्रोजन चाहिए, बहुत ज्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं, बस। तो अब आप मेरे को बताइए कि क्या H2S बना सकता है? H2S हाँ। HF बना सकता है? हाँ। HI बना सकता है? नहीं। HBr नहीं। HCl नहीं। HI नहीं। सिर्फ HF ही बफर बना सकता है, क्योंकि HF एक ऐसा है जिसमें हाइड्रोजन बहुत ज्यादा एसिडिक भी नहीं है और बहुत ज्यादा बेसिक भी नहीं है। तो ये आपके पास थोड़ी एडवांस लेवल की नॉलेज हो गई, बाकी ठीक है आपका काम चल गया। लेकिन फिर भी एक डेफिनेशन हमारी अभी भी क्लियर नहीं है कि वाई बफर is buffer, इस पे हम वर्क करेंगे और नई डेफिनेशंस हमारी बनाएंगे। देखो तो एक और डेफिनेशन है, buffer is solutions oblique mixture of weak acid and weak base। ये वीक एसिड और वीक बेस का मिक्सचर होता है, ठीक है। तो ये वीक एसिड कौन हो सकते हैं? वीक एसिड आपके पास दो तरह से हो सकते हैं, एक न्यूट्रल और एक आपके पास आ सकते हैं cation of strong base, cation of sorry weak base. हमें वीक एसिड है, हाँ, केटायन ऑफ वीक बेस। इसको समझते हैं पहले। तो न्यूट्रल कौन हो सकते हैं? न्यूट्रल होंगे जैसे आपके पास CH3COOH, HCN, H3PO4, H3PO3, ये सब आपके पास वीक एसिड है और न्यूट्रल है। और केटायन ऑफ वीक बेस, इसमें कौन एग्जांपल आएंगे? NH4+, सेकंड, कैटायन बनाना और वो भी वीक बेस, एनिलीन हो गया, लेकिन अब क्या हो गया, एनिलीनियम आयन हो गया, ये वीक बेस हो गया, ठीक है। ये भी अपने आप में वीक एसिड है, क्यों? Why cation is react as weak acid? क्योंकि होता क्या है, जब भी कैटायन आप लेते हो NH4+, तो वो वाटर के साथ रिएक्शन करके, वाटर के साथ रिएक्शन को क्या बोलते हैं, हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस बोलते हैं। और वो क्या जनरेट करता है, H+ और NH4OH। तो एक तरह से जब भी आप वीक एसिड का, सॉरी वीक बेस का कैटायन लेते हैं आप, तो अपने आप कंटेनर में वीक बेस क्रिएट हो जाता है, भले ही आप मिलाएं या ना मिलाएं, ठीक है। मैंने क्या बोला, एक तरह से जब भी आप वीक बेस का कैटायन लेंगे तो वाटर के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, वीक बेस बना लेगा। तो ये वीक बेस बना लिया और यहाँ पर वीक एसिड है ही, तो वीक एसिड और वीक बेस का मिक्सचर आपके लिए क्या हो जाएगा, दिस। लेकिन यहाँ पर वीक एसिड, ये भी वीक एसिड है और ये भी वीक एसिड है, तो क्या इन दोनों का मिक्सचर नहीं, सुनो, ये वीक एसिड है क्योंकि ये डायरेक्ट H+ दे रहा है और ये डायरेक्ट H+ दे रहा है, H+ दे रहा है ना बनने के साथ ही, तो क्या ये एसिडिक एसिड बना रहा है? हाँ, मीडियम इसकी वजह से क्या बन रहा है, एसिडिक, और इसकी वजह से क्या बन रहा है, एसिडिक। क्या इन दोनों का मिक्सचर बफर बनेगा? नहीं, दोनों वीक एसिड है। ये डायरेक्ट H+ दे रहा है, ये वाटर के साथ रिएक्शन करके H+ दे रहा है। तो आप कैटायन के लिए लिख सकते हैं, लेकिन वो वीक बेस का होना चाहिए। तो मुझे किसी ने कहा कि थर्ड Na+ क्या वीक एसिड हो सकता है, हाइड्रोलिसिस हो सकता है? नहीं, स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट का हाइड्रोलिसिस नहीं होता। नो हाइड्रोलिसिस नो एसिड, कोई हाइड्रोलिसिस नहीं है, कोई एसिडिक कैरेक्टर नहीं होगा Na+ में। आपको वीक बेस का कैटायन ही लेना पड़ेगा। आ रही है बात समझ में? तो ये तो आपके पास हो गया। दूसरा, आपके दिमाग में अभी भी बहुत अच्छे से क्लियर नहीं है तो एक और एग्जांपल के साथ मैं समझाता हूं। वीक बेस को भी, वीक बेस दो तरह के होते हैं, न्यूट्रल और दूसरा anion of weak acid. Neutral आपके पास हो गए NH4OH, NH3OH, ये वीक बेस हो गया आपके पास। और anion of weak acid CH3COO minus CN minus, ये तो डायरेक्ट आपको OH दे रहे हैं, डिसोशिएट हो गए। कैसे? NH4OH decompose होके OH माइनस प्लस NH4 plus दे रहा है। और ये आपको कैसे दे रहे हैं? CH3COOH आपको CH3COO minus H2 के साथ रिएक्शन करके CH3COOH बनाता है प्लस OH माइनस देता है। तो बताइए OH देने वाला क्या होता है? बेस। लेकिन ये इतनी ज्यादा क्वांटिटी में नहीं होती कि बहुत ज्यादा दे, तो इसका मतलब ये वीक एसिड है। मेरे से यहां गलती हो रही है क्या? OH, हाँ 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 बिल्कुल, ये OH दे रहा है तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है? Weak base. Clear है कंसेप्ट? और ये भी OH दे रहा है, ये भी वीक बेस, दोनों ही बहुत कम क्वांटिटी में देते हैं, रिवर्सिबल है, तो दोनों ही वीक है। तो कुल मिला के आपने क्या सीखा? All cation of weak base are acidic in nature, all anion of weak acid are basic in nature. लेकिन अगर आप यहां पर थर्ड नंबर पे Cl minus ले लेंगे तो काट दो, क्योंकि इसका हाइड्रोलिसिस नहीं होता, स्ट्रॉन्ग एसिड का एनायन नहीं होगा, तो ये वीक एसिड भी नहीं होगा। थोड़ा सा समझने में ये वाली डेफिनेशन टफ लगेगी, लेकिन इससे वो आंसर आएंगे जो आपके पहले नहीं आ पा रहे थे। तो ये चीज क्लियर करो, लिखो इसको। देखिए जो भी हमने पढ़ा है एक बार और समझ लेते हैं। मैं आपको 10 रुपए देता हूं वीक एसिड, मैं आपको 10 लाख रुपए देता हूं स्ट्रॉन्ग एसिड, समझना। तो वीक एसिड की निशानी क्या है? कम अमाउंट में देना, और स्ट्रॉन्ग की क्या है? ज्यादा अमाउंट में देना। तो मैंने तुम्हें 10 रुपए दिए वीक एसिड, मैंने किसी और से लाके तुम्हें दिए तब 10 रुपए दे रहा हूं, तब भी जनरली दूसरे से लाके दूंगा तो कम ही दूंगा, तो इसका मतलब मैं तब भी क्या हूं? Weak acid. तो यहां पर ये खुद दे रहा है 10 रुपए, वीक एसिड, यहां खुद के पास है ही नहीं, लेकिन वाटर के साथ रिएक्शन करके वाटर का OH तो खुद रख लेता है और H आपको दे रहा है, तो क्या हो गया? वीक एसिड है।
तो Na क्यों नहीं बन पाया? क्योंकि Na water के साथ रिएक्शन कर ही नहीं पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि अगर आपने वाटर के साथ रिएक्शन करा भी दी तो क्या बनेगा? NaOH और प्लस H plus. कभी भी किसी रिएक्शन में स्ट्रॉन्ग बेस बनता है क्या? नहीं। तो जब स्ट्रॉन्ग बेस नहीं बनता तो ये रिएक्शन भी नहीं होगी, और जब ये रिएक्शन नहीं होगी तो H plus भी नहीं मिलेगा, और जब H plus नहीं मिलेगा तो Na plus भी अपने आप में वीक एसिड नहीं होगा। Na plus अपने आप में क्या रहेगा? न्यूट्रल। टफ लगी अब तो समझ में आ गया। तो ये आपको मैं आपको कहना चाह रहा हूं, चमक गया। यही हाल यहां पर है। NH4OH आपको 10 रुपए दे रहा है, खुद से दे रहा है, और CH3COO- जो कि अपने आप में वीक एसिड का एनायन है, ये वाटर के साथ रिएक्शन करेगा, उसका OH आपको देगा और H खुद खा जाएगा। ठीक है, तो ओवरऑल आपको OH मिल गया ना, तुम्हें तो 10 रुपए मिल गए। तो ये इसीलिए यहाँ पर क्या है, एक वीक बेस है। तो इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं, वीक एसिड का एनायन वीक बेस होता है, वीक बेस का कैटायन वीक एसिड होता है। समझ में आ रहा है? और कुछ डायरेक्ट ही पता चल जाते हैं वीक है, कुछ डायरेक्ट ही पता चल जाता है वीक है, लेकिन स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का कैटायन एनायन न्यूट्रल होते हैं। Is that clear? तो ये आपके पास आ रहा है। तो अब आपको मेरे को ये बताना है which of the following pair is buffer, जो भी आपने पढ़ा है। तो वापस एक बार करें, फिर हम इसके बाद पढ़ेंगे कि why a buffer become buffer. तो चलिए, ये भी बहुत अच्छा पॉइंट हो गया। ये एग्जाम्पल जो मैं अब करा रहा हूं ये एडवांस लेवल के लिए। Which of the following is buffer? Buffer first, CH3COOH plus CH3COO minus, क्या ये एक बफर है? हाँ, ये एक बफर है। ये हमने पहली डेफिनेशन से कर सकते थे, weak acid and conjugate salt of this is buffer. पहले वाली डेफिनेशन से भी कर सकते थे और मेरी बनाई हुई डेफिनेशन से भी कर सकते हैं। Weak acid and anion of Anion of weak acid is weak base, और ये वीक एसिड और वीक एसिड वीक बेस का मिक्सचर अपने आप में एक बफर होगा। तो ये तो सभी डेफिनेशन से एक ही आंसर आ रहा है। दूसरा ले लेते हैं, CH3COOH plus CN minus, क्या ये एक बफर बन जाएगा? बन जाएगा, ठीक है ना, ये बन जाएगा। ये आपको डायरेक्ट नहीं दिख रहा है, लेकिन मेरी डेफिनेशन से बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। वीक एसिड वीक बेस, क्या ये बफर है? हाँ। क्या ये बफर है? हाँ। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं। थर्ड नंबर पे NH4OH plus NH4 plus, क्या ये एक बफर है? ये एक बफर है। फोर्थ, क्या ये एक बफर बनेगा? हाँ। ये डायरेक्ट दिख रहे हैं, वीक बेस वीक एसिड। ये जो नीचे के दो हैं, ये वाला और ये वाला, 2 और फोर्थ वाला, इसके लिए आपको मेरी डेफिनेशन की जरूरत पड़ेगी।
सर, ये NH4 है तो स्ट्रॉन्ग है बेस।
ये NH4OH weak base है और CH3COOH weak acid है।
वहाँ पे फिर वाटर में डालने के बाद।
नहीं, ये तो डायरेक्ट ही ले लिया है आपने, खुद से दे रहा है डायरेक्ट NH4OH, आपने NH4 plus थोड़ी ना लिया है। फिफ्थ, NH4OH plus CH3COO minus, क्या ये एक बफर बनेगा? सोच के देखो, mixture weak base weak base, anion को देख के OH माइनस की फील लाओ, दोनों बेस बेस हैं, और कैटायन को देख के H plus की फील लाओ, तो क्या ये बफर होगा? नहीं। तो अब तो आपको समझ में आ जाना चाहिए, आ गया। 6, CH3COOH plus NH4 plus, क्या ये एक बफर है?
नहीं।
Weak acid, CH3COOH plus CN minus आप कर चुके थे, प्लस NaOH क्या ये एक बफर हो सकता है?
नहीं सर, वीक एसिड है, स्ट्रॉन्ग
बेटा ये एक पॉइंट आ रहा है कि क्या ये क्वांटिटी डिपेंडिंग बफर है, क्वांटिटी डिपेंडिंग बफर, यानी यहां दो केस होंगे। कैसे मैं बोल रहा हूं, अगर CH3COOH के मोल की बात कर रहा हूं, ज्यादा है NaOH buffer, और दूसरी तरफ CH3COOH के मोल कम या बराबर है NaOH के, not buffer. ऐसा क्यों? क्योंकि अगर ये ज्यादा है तो इन दोनों में रिएक्शन होगी। पहले आप रिएक्शन कराओ, CH3COOH plus NaOH reaction हो गई, CH3COO क्या बनेगा, minus Na plus plus H2। मान लीजिए ये 200 है, ये 100 है, तो बताइए ये कितना हो जाएगा, 100 और ये 0, ये 100 और ये 100। तो फाइनल कंटेनर में आपको CH3COOH और CH3COO- दोनों मिल रहा है, बफर हो गया। Na plus तो अपने आप में न्यूट्रल का काम करेगा ये, तो क्या ये बफर है? हाँ, तो इस केस में ये बफर है। अगर ये उल्टा रखते, ये 100 रखते और ये 200 रखते, तो आपके पास क्या बचता, CH3COO- अपने आप में क्या है, OH minus, weak base strong base, weak base and strong base is not a buffer. तो बस ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। बच्चे यहां गलती करते हैं, बफर not buffer. हमने बहुत सारे एग्जाम्पल कर लिए, 7 नंबर का एग्जाम्पल कर लिया हमने। अब इसी के अंदर हम 8th number का एग्जाम्पल देख रहे हैं।
करें 8th number का। हमारे पास है NH4OH plus HCl, क्या ये एक बफर है? क्या ये एक बफर है? ये एक क्वांटिटी बेस्ड बफर है, ये भी क्वांटिटी बेस्ड बफर है। दो केस बनेंगे। फर्स्ट, अगर NH4OH, mole of NH4OH HCl के मोल से ज्यादा है तो ये बफर है, और अगर NH4OH के मोल कम या बराबर भी है HCl से तो ये बफर नहीं है, not buffer. कैसे? सेम एक्सप्लेनेशन रहेगा। आप NH4OH plus HCl की रिएक्शन कराओ, क्या बनेगा? NH4Cl plus H2O। मान लीजिए ये 200 है, ये 100 है, 0 0, रिएक्शन होगी, हाँ। क्या ये बफर बन जाएगा इस जगह? Weak base and conjugate salt buffer. लेकिन अगर आपने ये 100 और ये 200 ले लिया, 0 100 100 100, स्ट्रॉन्ग एसिड और NH4 plus weak acid, strong acid weak acid का कॉम्बिनेशन बफर नहीं होता, not buffer. और अगर आपने दोनों बराबर ले लिए, जैसा मैं बताता हूं, तो ये दोनों 0 0 हो जाएंगे, केवल क्या बचेगा आपके पास? NH4Cl, और NH4Cl अपने आप में बफर नहीं है। तो 8th number का भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। 9th, CH3COONa plus HCl, क्या ये एक बफर है? क्वांटिटी बेस्ड बफर है, क्वांटिटी बेस्ड बफर।
अगर हम क्वांटिटी बेस की बात करें तो दो केस बनेंगे हमारे पास। Mole of CH3COONa is more than HCl, ये एक बफर बनेगा, जनरेट बफर। और CH3COONa HCl से है तो not buffer form, तो कोई बफर बनेगा ही नहीं। कैसे बनेगा? एग्जाम्पल CH3COONa आपने 200 मोल ले लिए प्लस HCl, reaction हो जाएगी CH3COOH plus NaCl बनेगा। NaCl अपने आप में Na और Cl क्या रहेगा? न्यूट्रल। दूसरी तरफ HCl 100 0 100 100। तो आप मुझे बताएं क्या इन दोनों का कॉम्बिनेशन वीक एसिड और कॉन्जुगेट सॉल्ट एनायन है ना, वीक बेस हो गया, वीक एसिड हो गया, बफर है, बिल्कुल ये एक बफर है। लेकिन दूसरी तरफ CH3COOH plus HCl, CH3COOH plus NaCl, अगर आपने 100 और इसके भी 100 या 200, ये ज्यादा या बराबर भी ले लिया होता, ये जीरो हो गया, जीरो होते ही वीक एसिड गायब, वीक एसिड के बगैर बफर कहां से बफर होगा? ये एक बफर है, वीक एसिड और नहीं, ये तो खत्म हो गया, strong acid weak acid not buffer. देखो नाइन्थ केस कर लिया आपने, 10th case और देखते हैं हम। हमने ले लिया NH4Cl plus NaOH, क्या ये एक बफर है?
Quantity based buffer है, ये भी क्वांटिटी बेस्ड बफर है। क्वांटिटी बेस्ड कैसे? अगर आपके पास NH4Cl के मोल, NaOH मोल में बात कर रहा हूं, ध्यान रखना, NH4Cl के मोल NaOH से ज्यादा है, बफर, और उल्टा हुआ not buffer. कैसे प्रूव करो? वही तरीका जो आपने पहले करा है। आप NH4Cl ले लो, उसमें NaOH मिलाओ, रिएक्शन होगी, NaCl बनेगा और क्या बन जाएगा, NH4OH। अगर ये आपने 200 मोल ले लिया, ये 100 ले लिया, ये अभी 0 0 है, ये रिएक्शन होगी 100 0 100 100। क्या इन दोनों की वजह से ये बफर बन जाएगा? वीक बेस और कॉन्जुगेट सॉल्ट दोनों कंटेनर में, हाँ ये एक बफर रहेगा, बफर होगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर आपने दोनों बराबर ले लिए तो भी बफर नहीं होगा, और NaOH ज्यादा ले लिया तो भी बफर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस का कॉम्बिनेशन कभी भी बफर नहीं होता। तो आपने मेरे से 10 डिफरेंट केसेस करे कब कौन सा बफर है या नहीं है, अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो देखो इधर 11, क्या CH3COOH plus NaCl एक बफर है या नहीं है? जल्दी बोलो, क्या चीज? NaCl किसी के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, already strong acid strong base का सॉल्ट है, तो क्या रिएक्शन होगी? कुछ भी नहीं होगी, तो not buffer, कभी भी नहीं होगा, not buffer. रटो मत, समझो। Strong acid strong base salt not react, neutral है और वो दिस।
तो not buffer, कभी भी नहीं होगा। अगर आप NH4OH और NaCl या KNO3 ले लो आप, क्या बफर होगा? नहीं होगा, क्योंकि ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट है। 13, क्या NH4OH plus CH3COONa एक बफर हो सकता है क्या? देखो ये वीक बेस है और एनायन अपने आप में ये भी वीक बेस है। CH3COO- weak base है, एनायन बेस होते हैं, OH की तरह ट्रीट करो, और ये भी वीक बेस है। Weak base weak base not buffer. 14, HCN plus HCN plus मैं ले रहा हूं NH4Cl, ये वीक एसिड है और ये भी वीक एसिड है, not buffer, और इनमें कोई रिएक्शन भी नहीं है। चलो हमने 14 तरह के एग्जांपल करें, कुछ और करो, जल्दी जल्दी बताओ। 15, CH3COOH plus NaCN, क्या ये बफर है? आप ये देखो वीक एसिड है ये तो, और NaCN में जो स्ट्रॉन्ग होता है उसका हाइड्रोलिसिस नहीं होता, होता ही नहीं है। CN का होगा और ये CN minus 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 को जनरेट करेगा, तो क्या हो जाएगा?
W
क्या ये वीक बेस होगा या वीक एसिड होगा? वीक बेस, तो ये एक बफर है, वीक एसिड वीक बेस का। 16, KCN और NH4Cl, क्या ये एक बफर है? इसका हाइड्रोलिसिस होगा, K का तो होने से रहा, K को काट दो, इधर Cl को काट दो, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट है, ये स्ट्रॉन्ग एसिड का सॉल्ट है, K और Cl। CN minus weak, CN minus minus को किसकी तरह ट्रीट करें?
Acid
buffer है या नहीं है? बफर है।
ये example KCN plus KOH, strong base, अब ये कुछ भी हो,
नहीं।
Not buffer, सोचना ही नहीं है। CH3COOH plus NH4OH, NH4CN, NH4Cl। आप देखिए वीक एसिड
ये भी एसिड है, weak acid, weak acid, weak acid.
Buffer या not buffer?
CN होता तो सर हो जाता।
CN होता तो वो अपने आप में बफर हो जाता। 19 NH4CN, क्या ये अपने आप में बफर है? हाँ, ये इंडिविजुअल कंपाउंड भी बफर है। क्यों? क्योंकि वीक एसिड और इसका भी हाइड्रोलिसिस होगा, वीक बेस, अपने आप में ही बफर है। अकेला सिंगल कंपाउंड अगर कोई बफर है तो वो है अमोनियम साइनाइड। समझ में आ रही है बात? वैसे भी जब मैंने इन दोनों को मिलाया था तो बना तो क्या था? अमोनियम साइनाइड ही तो बना। KCl और NaCl, क्या ये बफर है? Not buffer, क्योंकि इसका भी हाइड्रोलिसिस नहीं होगा, इसका भी नहीं होगा, इसका भी नहीं होगा, इसका भी नहीं होगा, किसी का भी नहीं होगा हाइड्रोलिसिस। HNO3 plus HCl, क्या एक बफर है?
नहीं।
क्यों? क्योंकि इसका हाइड्रोलिसिस किसी का भी नहीं है। ये HCl plus CH3COOH, ये अपने आप में क्या है? वीक एसिड, ये तो वीक एसिड है और ये क्या है? Strong acid. क्या ये आपस में रिएक्शन करेंगे? नहीं, नहीं करेंगे। NaCN plus CH3COOH
Yes.
Buffer है।
Na काट देंगे सर।
यस।
क्या ये बफर है?
नहीं।
Weak acid strong base, quantity based buffer है। रिएक्शन होगी, देखना पड़ेगा किस क्वांटिटी। पहले तो रिएक्शन कराओ, क्वांटिटी बेस्ड बफर।
क्योंकि क्वांटिटी नहीं दिया तो हम बोलेंगे नहीं।
क्वांटिटी नहीं दी है तो नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर क्वांटिटी दी है तो हम चेक करेंगे कि ये बफर है या नहीं है।
हाँ, क्वांटिटी नहीं दिया तो नहीं बोलेंगे।
हाँ, क्वांटिटी नहीं दी है तो that is not a buffer, ठीक है। लेकिन हम शुरू से ही इस तरह की चीज को बाय डिफॉल्ट क्या कहते हैं, क्वांटिटी बेस्ड बफर बोले। और लास्ट 25 अगर हम बात करें, HCl plus CH3COONa, क्या ये एक बफर है? क्योंकि CH3COO
minus.
बनाएगा, क्वांटिटी बेस्ड बफर है ये भी,
लेकिन क्वांटिटी नहीं दिया तो नहीं बोलेंगे।
ठीक है, ये क्वांटिटी बेस्ड बफर है। तो ये बफर चार्ट है, हेडिंग आप भी ऐसे ही बना लीजिए, बफर चार्ट। खाने वाली नहीं है ये, समझने वाली है। ध्यान से सुनिएगा, जब भी आपको एक सॉल्ट दे दिया जाए इस तरह का CH3COO, मैं इसका नाम दे देता हूं weak acid weak base salt, बस weak acid weak base salt. जब भी ये दिखे आप बफर बोल दोगे। बफर है या नहीं है? है, बफर है, बस। वीक एसिड वीक बेस किसी भी अमाउंट में दिया जाए, बस एक बफर है। इसके एग्जाम्पल कौन से होंगे? एग्जाम्पल NH4CN या CH3COO NH4, ये इसके एग्जाम्पल होंगे। बोलो यस और नो। अब दूसरी तरफ ये भी हमारे पास बफर हो सकता है। कब? जब हमारे पास weak acid plus conjugate salt. तो यहां पर आप कौन सा एग्जांपल ले सकते हो? CH3COOH plus, जल्दी से बताएं, CH3COOH plus CH3COO minus. तो क्या ये बफर है? बोलो हाँ या ना। बिल्कुल, ये एक बफर है। थर्ड, अगर आपने वीक एसिड की जगह स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया प्लस कॉन्जुगेट सॉल्ट ले लिया, कॉन्जुगेट सॉल्ट, तो कॉन्जुगेट सॉल्ट अगर आपने ले लिया जैसे HCl plus NaCl, तो क्या ये एक बफर है? बोलो हाँ या ना। नहीं है। क्यों नहीं है ये बफर? क्योंकि वीक एसिड एक एसिड है लेकिन Cl minus अपने आप में न्यूट्रल है, और बफर के अंदर वीक एसिड और वीक बेस दोनों चाहिए रहते हैं आपको। अच्छा नेक्स्ट, आपके पास अभी तक ये आ रहा है। अब बताइए CH3COOH plus NaOH, क्या ये एक बफर है या नहीं है?
ये बफर है, कैसे है बफर बेटा? वीक एसिड प्रेजेंट है लेकिन इसके अंदर वीक बेस तो दिख ही नहीं रहा है हमें। NaOH, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ध्यान से सुनना, ये एक बफर है लेकिन कंडीशनल बफर है, कंडीशनल बफर। तो इसकी क्या कंडीशन है बताओ जल्दी से। कंडीशनल बफर मैं बार बार बोल रहा हूं, इसकी कंडीशन क्या है? इसकी कंडीशन ये कि देखो, जब भी हम एक पार्ट भी स्ट्रांग हो गया, एक पार्ट वीक है और एक पार्ट स्ट्रांग है, तो जो वीक है वो बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होना चाहिए, और अगर यहां पर ये ज्यादा क्वांटिटी में है, यानी कब बफर होगा, ध्यान से सुनिएगा इस जगह, अगर CHCCOOH more than NaOH है तो ये बफर है, और अगर CHCCOOH less than या इक्वल है NaOH के मोल के, तो ये एक बफर नहीं है, फिर बफर नहीं होंगे। ऐसा क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि जब भी वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस है तो इनमें रिएक्शन होगी, और रिएक्शन होगी तो ये क्या बनाएगा? Salt and weak acid. लेकिन अगर वीक एसिड ज्यादा रहा तो फाइनल कंटेनर में क्या रहेगा? वीक एसिड रहेगा और कुछ सॉल्ट बनेगा। वीक एसिड क्यों बचा हुआ है? क्योंकि वो एक्सेस में है। अगर ये एक्सेस में है तो बफर रहेगा, लेकिन अगर ये एक्सेस में है तो रिएक्शन में पता है ये गायब हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा तो क्या बचेगा कंटेनर में? Strong base and its conjugate salt. Strong base कभी भी बफर का काम नहीं करेगा इस जगह। तो इसलिए जब भी कोई वीक पार्ट हो रहा है तो वो वीक पार्ट ज्यादा हो और स्ट्रॉन्ग पार्ट कम हो तब भी बफर का काम कर जाएगा। नेक्स्ट ध्यान से देखिएगा, मैं एक और ले रहा हूं, CHCCOOH Na plus HCl, क्या ये बफर है? क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? जल्दी से बोलो। ये भी कंडीशनल बफर है क्योंकि इन दोनों में आपस में रिएक्शन होगी और क्या बनाएगा, एक सेकंड के लिए बोलो, CHCCOOH plus NaCl बना लेगा। तो ये भी एक बफर है। बस आपके लिए क्या होना चाहिए, किसकी क्वांटिटी ज्यादा होनी चाहिए? इसकी क्वांटिटी ज्यादा होनी चाहिए। तो बस यहां पर भी कंडीशनल बफर है। कैसे लिखेंगे आप? जो मोल है आपके पास N CHCCOONA, उसके मोल ज्यादा होने चाहिए किससे? HCl से। बस, तो ये बफर है। अदरवाइज अगर ये कम या ज्यादा हुआ तो नॉन बफर हो जाएगा।
मैं आपको फिर बोल रहा हूं, इन दोनों में आपस में रिएक्शन होगी, CH3COOH बनेगा, NaCl बनेगा। आपने मान लीजिए इसके ज्यादा मोल लिए और इसके कम लिए, तो फाइनल कंटेनर में ये बिल्कुल खत्म हो जाएगा क्योंकि इसके कम है, ये बचा रहेगा और बचा हुआ ये भी रहेगा। तो एक तरह से वीक एसिड और कॉन्जुगेट सॉल्ट बन गया, बना या नहीं बना? तो ये भी एक कंडीशनल बफर है। लेकिन अगर HCl ज्यादा ले लिया तो लास्ट कंटेनर में क्या रहेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड एंड कॉन्जुगेट, तो स्ट्रॉन्ग एसिड तो कभी बफर रहेगा ही नहीं। तो जब भी कोई एक पार्ट स्ट्रॉन्ग है और हम दूसरा वीक वाला पार्ट ज्यादा ले लेंगे तो वो बफर बन जाएगा, लेकिन स्ट्रॉन्ग वाला पार्ट ज्यादा ले लेंगे तो वो बफर नहीं बनेगा। तो आपने बहुत सारी कंडीशन देख ली, कुछ और कंडीशंस आपका इंतजार कर रही है। इधर देखिए, मैं ले रहा हूं weak base, weak base plus conjugate salt. जैसे एग्जांपल बताओ जल्दी से, NH4OH plus NH4Cl, क्या ये बफर होगा? हाँ, ये एक बफर होगा। फिर ये बफर होगा, बिल्कुल हमेशा बफर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आ रहे हैं हमारे पास, मैंने कोई और एग्जांपल ले लिया, strong base plus conjugate salt, क्या ये बफर होगा? यस और नो? नहीं होगा। यानी आपने NaOH plus इसका कॉन्जुगेट सॉल्ट NaCl ले लिया, not a buffer. समझ में आ रहा है? अच्छा नेक्स्ट, अगर आपने यहां पर एक और ले लिया और वो ले लिया आपने NH4OH, क्या ले लिया? NH4OH, और उसके साथ आपने ले लिया NH4OH के साथ आप ले रहे हो NH4OH plus HCl, क्या ये एक बफर है या नहीं है? सोच के बोलिए। NH4OH और HCl एक वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड है, कंडीशनल बफर। कंडीशनल बफर कैसे बफर है ये? कंडीशनल बफर कैसे ये काम कर रहा है, ध्यान से देखिएगा। ये NH4, अगर आपने यहां पर ध्यान से सुनिएगा, इस जगह भी खास बात आपके पास क्या आ रही है कि अगर NH क्या हम बोल सकते हैं यहाँ पर NH4OH के मोल ज्यादा है, किससे? HCl के, बिल्कुल ये बफर है। लेकिन दूसरी तरफ अगर NH4OH के मोल कम हो गए HCl के, तो क्या ये बफर होगा? नहीं होगा। बिल्कुल हाँ या ना? क्लियर है कंसेप्ट? तो ये बफर नहीं होगा। एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम इस जगह, और वो ले रहे हैं हम NH4Cl plus NaOH, क्या ये बफर हो सकता है या नहीं हो सकता?
हो सकता है, क्योंकि ये दोनों रिएक्शन करके क्या बनाएंगे, NH4OH plus NaCl। अगर NH4Cl की क्वांटिटी ज्यादा है एक्सेस में तो ये बफर है, नहीं तो नहीं है। तो ये आपको बफर के लिए सारी कंडीशंस मैंने लिख दी है। तो कितनी कंडीशंस हो गई आपके पास, तो यहां पर भी आप लिख सकते हो may be buffer if mole of NH4Cl is more than mole of NaOH। तो ये सारी कंडीशंस आपको बफर बताएगी, जिसमें 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 में से कौन सी बफर की कंडीशन नहीं है, बाकी दो नहीं है, बाकी हमेशा आपको क्या देखने को मिल रहा है, बफर है। तो बिल्कुल क्लियर हो गया हर चीज। तो अब आपके दिमाग में यह आ चुका है कि कब बफर होगा कब बफर नहीं होगा। क्लियर है कंसेप्ट? अगर आपके दिमाग में ये बफर कब होगा कब नहीं होगा क्लियर है, तो एक बार और प्रैक्टिस कर लेते हैं। चलिए फिलहाल जल्दी जल्दी बताते जाएं आप मुझे। Quick reason, example, which of the following mixture is buffer? आपको बफर टेस्ट करना है कि बफर होगा या नहीं होगा। Example first, NH4OH plus CHCCOOH, इसके मैंने ले लिए 1 मोल और इसके ले लिए मैंने 2 मोल। क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? यस और नो में आंसर देना है। यस, ये किसी भी रेशियो में हो ये बफर होगा, क्योंकि ये क्या बनाएंगे, weak acid weak base salt, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ये हमेशा बफर होंगे। Next, NH4OH plus NaOH, 1 mole 2 mole, क्या ये एक बफर होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। वीक बेस स्ट्रॉन्ग बेस का मिक्सचर कभी भी बफर नहीं होता। समझ में आ रहा है? Third point, HCl plus CHCCOOH, क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? कभी नहीं होगा, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड है, पक्का ये कभी भी बफर नहीं होंगे। Next fourth, HCl plus CHCCOONA, 1 mole 1 mole, क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? नहीं होगा, क्योंकि दोनों रिएक्शन करके क्या बनाएंगे, CHCCOOH का 1 मोल और NaCl, NaCl से कोई मतलब है ही नहीं, और CHCCOOH 1 मोल है, कोई बफर नहीं है, केवल वीक एसिड से कोई बफर नहीं बनेगा। Fifth, HCl plus CHCCOONA, ये 1 मोल ले रहा हूं मैं और ये 2 मोल ले रहा हूं, क्या बफर होगा या नहीं होगा? जल्दी से बोलो। हाँ, ये एक बफर होगा। क्यों? क्योंकि ये CH3COO CH3COOH बनाएगा और NaCl बनाएगा। क्या बफर हो सकता है क्या यहाँ पर? नहीं होगा बफर। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट 5 पॉइंट हो गया। 6, अगर मैंने HCl और प्लस CH3COONa इस तरह से ले लिया, ये 2 मोल ले लिया और ये 1 मोल ले लिया, क्या अब बफर होगा? बोलो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि स्ट्रॉन्ग वाला ज्यादा नहीं होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग वाला क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए। 7, अगर मैंने यहां पर एक और एग्जांपल ले रहा हूं मैं, CH3COOH plus NaOH, और यहां मैंने 2 मोल इसके ले लिए और 1 मोल इसके ले लिए, क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? नहीं होगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग वाला आपने क्या रखा है? ज्यादा रखा है, गलत है। बराबर रखो तब भी नहीं होंगे, तब भी बफर नहीं होंगे। यानी अगर ये 1 मोल रख लिया और ये भी 1 मोल रख लिया तो क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। CH3COOH plus अगर मैंने यहां पर NaOH strong वाला कम मोल रखा और वीक वाला ज्यादा रख दिया 2 मोल, तो क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? हाँ, अब ये बफर होगा। हाँ, अब ये एक बफर होगा। बोलो होगा या नहीं होगा? होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर जो वीक है वो आपके पास क्या है? ज्यादा क्वांटिटी में। बिल्कुल सही कहा आपने। 10, अगर हम यहां पर NH4OH और NH4Cl रख लेते हैं, ये 1 मोल और ये भी 1 मोल, तो क्या ये बफर होगा या नहीं होगा? ये एक बफर होगा, क्योंकि ये वीक बेस है और इसका कॉन्जुगेट आयन जो है वो हाइड्रोलिसिस होके क्या बनाएगा? जल्दी से बोलो। NH4, जब भी जितने भी इसके कैटायन होते हैं वो वीक एसिड होते हैं, तो ये एक बफर होगा। बोलो यस और नो? ये एक बफर होगा। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, वीक बेस का कॉन्जुगेट वीक एसिड होता है और वीक एसिड का कॉन्जुगेट वीक बेस होता है। बहुत अच्छी बात बताई है मैंने। जो टीचर आपको ये या जो बुक्स आपको ये बताती है वीक का स्ट्रॉन्ग होता है, स्ट्रॉन्ग का वीक बताती है, वो आपको सही नहीं बता रही है। वो उन्हें ये लिखना चाहिए था कि वीक वाला जितना वीक होता जाएगा उसका कॉन्जुगेट उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता जाएगा, बस। इसका मतलब ये नहीं कि वो उससे भी ज्यादा हो जाएगा। और ये बात समझ में, अगर आपने ये चीज पकड़ ली तो आपके बहुत सारे काम आसान हो जाएंगे। 10, 11, और कुछ इसमें कोई दिक्कत? नेक्स्ट NH4OH NH4Cl। अगर हम यहां पर बात करते हैं, मैं कुछ और भी एग्जांपल ले रहा हूं, चलिए ठीक है, मैंने ले लिया NH4Cl plus NaOH और मैंने यहां रखा इसके 2 मोल और इसके रख दिया 1 मोल, क्या ये एक बफर होगा या नहीं होगा? जल्दी से बोलो।
ये होगा एक बफर, क्योंकि यहां पर NH4Cl अपने आप में वीक वाले को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसकी क्वांटिटी ज्यादा है। बिल्कुल इन दोनों में रिएक्शन होगी और ये एक बफर बनाएगा। तो आपने ये मेरे से समझ लिया कि कौन सा बफर होगा या कौन सा बफर नहीं होगा। आ रही है बात समझ में? देखिए हम बात करने जा रहे हैं अगला topic pH of buffer solution. शुरू करें, हेडिंग डलेगा pH of buffer solutions. Buffer solutions. देखो हम इस जगह दो पॉइंट में बात करेंगे, pH of acidic buffer, pH of acidic buffer. देखो pH of acidic buffer की अगर आप बात कर रहे हो तो एसिडिक बफर आपके पास है क्या, सोच के देखो एक मिनट। आपके पास ये था, सही है, जो कि आयनाइज हो रहा था CH3COO- plus H plus, ठीक है। तो यहां आपके पास Ka की वैल्यू क्या होगी, यानी dissociation constant of acid, CH3COO- H plus upon CH3COOH। बोलो क्लियर है? तो यहां से आपके पास H plus की वैल्यू क्या आएगी, H plus की value Ka CH3COOH upon Ka उधर चलाएगा और ये हमारे पास आ जाएगा CH3COO-। तो हमारे पास H plus आ रहा है, हमें दोनों तरफ माइनस लॉग लेना है। Minus log H plus is equal to minus log Ka minus की जगह यहां पर हम प्लस लॉग लिखना चाहते हैं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा CH3COO- upon CH3COOH होगा या नहीं होगा? ठीक है, हमने ये उल्टा कर दिया साथ में क्योंकि हमने यहाँ माइनस की जगह प्लस भी लिखा है। तो ये वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी इस जगह pH, क्योंकि माइनस लॉग को P बोलते हैं, pKa plus log salt upon acid. इस इक्वेशन को हम बोलते हैं हेंडरसन इक्वेशंस। क्या बोलते हैं? Henderson equations, called Henderson equations, Henderson equations. इसी तरह से अगर हमारे पास एक सॉल्यूशन है जो pH ये एसिडिक है, अगर वो बेसिक होता तो हमारे पास क्या होता, तो हम बात करेंगे उसके लिए पहले pOH निकालेंगे, pOH of basic buffer.
pH of basic buffer, कोई भी बेसिक Buffer Solution क्या होगा, NH4OH और NH4 plus plus OH, इस तरह से उसके अंदर ये दोनों क्वांटिटी होगी अपने आप में। और यहां पर Kb बोलेंगे, Kb की वैल्यू क्या होगी, NH4 plus OH minus, same वैसे ही फॉर्मेट में चलेगा NH4OH। तो हमारे पास बस Ka था वहां पर, यहाँ Kb आएगा, यहाँ OH आएगा और Kb multiply by NH4OH upon NH4 plus. अब आप क्या लेंगे यहाँ पर, माइनस लॉग ले लेंगे, minus log OH minus, minus log Kb minus log NH4 plus upon NH4OH। क्या मैं लिख सकता हूं ऐसा? बोलो हाँ या ना, लिख सकता हूं यस और नो? ऐसा लिखने के पीछे मेरा क्या लॉजिक था, देखिए ध्यान से, थोड़ा सा इस पॉइंट को दोबारा देख लीजिए। Minus log Kb minus log, minus होना चाहिए लेकिन मैं क्या लिख रहा हूं, प्लस, तो प्लस लिख रहा हूं तो मेरे पास क्या होगा, NH4 plus upon NH4OH minus, NH4OH। और यहां हमारे पास इसको क्या बोलेंगे, pOH is equal to pKb plus log salt upon base। बोलो यस और नो? ये दोनों ही फॉर्मूले हमारे बहुत काम आने वाले हैं, तो आपको यहां पर ये चीज समझ में आ जानी चाहिए। अब एक और पॉइंट जो अच्छे से समझना है, अगर आपके पास बफर न्यूट्रल है तो आप कैसे पीएच निकालेंगे। ये एसिडिक बफर था, ये बेसिक बफर है, और अब बात कर रहे हैं pH of neutral buffer. Neutral buffer क्या होता है, एक तरह से weak acid weak base salt होता है। It is a salt of weak acid and weak base. तो इसके लिए पीएच का फॉर्मूला क्या होता है, पहले एग्जांपल ले लेते हैं हम। जैसे हमारे पास है CHCCOONH4, बोलो यस और नो। तो यहां तो आपके पास एक तरह से क्या है, देखा जाए तो यहां तो आपके it is a salt of weak acid and weak base. तो हमारे पास एक सॉल्ट है और सॉल्ट की पीएच हम कैसे निकाल देंगे, वीक एसिड वीक बेस की। उसका फॉर्मूला मैं पहले ही बता चुका हूं, Kw upon इस जगह क्या होता है Ka, अगर यहां पर Ka Kb ये तो दोनों आता ही है, KH, और यहां पर आ जाएगा Ka square. तो ये स्क्वायर इससे क्रॉस हुआ तो हमारे पास H plus की वैल्यू क्या होती है, Kw Ka upon Kb।
Kb। चाहे तो आप इसको pH के फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस लॉग लेना पड़ेगा। तो एक तरह से माइनस लॉग H plus ले लिया आपने, ठीक है ले लिया, माइनस लॉग KW ले लिया, क्योंकि रूट है तो 1/2 लगेगा। फिर क्या हो जाएगा, माइनस 1/2 लॉग, यहाँ क्या हो जाएगा लॉग Ka, और यहाँ क्या हो जाएगा माइनस माइनस लॉग Kb, क्योंकि वो 1/kb था तो हमने थोड़ा सा यूज कर लिया। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये pH equal to 1/2 pKw, minus log को हम ले गए तो क्या हो जाएगा 1/2 pKa minus 1/2 pKb, ये हमारे पास pH हो जाएगी इस सॉल्ट की। तो यहाँ तो हमारे पास छोटा छोटा हो गया फॉर्मूला, हम आराम से निकाल सकते हैं किसी भी Buffer Solution की pH को। लेकिन न्यूमेरिकल करते वक्त हम कैसे देखते हैं, चलिए मैं थोड़ा सा एक चार्ट बना के बता दूं आपको। न्यूमेरिकल करते वक्त आपका ध्यान क्या रहेगा कि आप बहुत इजी वे में बना दें। देखिएगा ध्यान से, शुरू करें अपन। देखो ये आपको Buffer Solution दिया है। अब ये बफर कैसे बनेगा उसके बहुत सारे लॉजिक हो सकते हैं। सबसे पहले मैंने आपको दिया है, एग्जाम्पल बनते जा रहे हैं ये, अब चाहो तो अलग अलग एग्जाम्पल के फॉर्मेट में ही लिख लो। फाइंड pH first, अगर आपको CH3COOH, find pH of following buffer, of following buffer, पूरा क्वेश्चन लिख लो एक बार। Following buffer if pKa of CH3COOH आपको दिया हुआ है 4.7 and pKb of NH4OH, NH4OH ये आपको दे रखा है 4.7, ये दिया गया है, आपने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, ये वैल्यू दे दी, pKa pKb दोनों की वैल्यू दे दी 4.7 4.7। तो सबसे पहले आपको दिया हुआ है CH3COOH plus CH3COO minus, ये सॉल्यूशन है। यहां दे रखा है 2m 3m 300 ml 300 ml। आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप फॉर्मूले में क्या रखते हो, कंसंट्रेशन रखते हो या मोल रखते हो। तो मैं आपको बता दूं मोल रखते हो, ठीक है। तो हेंडरसन इक्वेशन में पीएच की जो वैल्यू होती है वो pKa plus log salt upon acid आएगा यहाँ पर। तो आपको यहाँ मोल रखने हैं कैसे भी करके, दिमाग लगाना ही नहीं है, क्योंकि फाइनल वॉल्यूम तो दोनों के लिए क्या होगा, सेम होगा। तो देखा जाए तो आप सोचते हैं कंसंट्रेशन, तो mole divided by volume, mole divided by volume, लेकिन जो वॉल्यूम होता है वो फाइनल वॉल्यूम होता है, तो दोनों में क्रॉस हो गया। तो आपको क्या रखना है, मोल रखने। तो मोल रखोगे तो आपके आंसर हमेशा सही आएंगे। समझ में आ गया। तो यहां आपके पास pKa की वैल्यू कितनी है, 4.7 प्लस लॉग सॉल्ट कौन डिसाइड करेगा, डायरेक्ट दिया हुआ है 3m multiply by this. तो एक तरह से देखा जाए तो 3 मल्टीप्लाई बाय 0.3, क्योंकि लीटर में चेंज कर दिया, यहाँ 2 मल्टीप्लाई बाय 0.3, तो एक तरह से आपके पास 3/2 हो गया। तो आप कर लेंगे कैलकुलेशन वाला पार्ट आप पे छोड़ दिया जाए, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल CH3COOH plus CH3COONa की जगह आपने ले लिया इस बार NaOH। यहां दे दिया आपको 1 मोल और इसको दे दिया आपको 2 मोल। अब पीएच कैसे निकालेंगे? पीएच बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, यहां कंसंट्रेशन देनी चाहिए आपको 10 की पावर -2 m, क्योंकि बिना वॉल्यूम के काम नहीं चलेगा, और 300 ml, ठीक है। और यहां दे दिया 10 की पावर -2 m, 2 into 10 की पावर -2 m और 300 ml। तो बताओ पीएच क्या होगी? पहले ये बताओ क्या ये बफर होगा क्या? नहीं होगा। तो आंसर क्या कैसे निकालेंगे? It is not a buffer, it is not a buffer, medium is basic. Medium कैसा है आपको यहां दिखाई देगा, मीडियम is basic, basic दिखाई देगा ना, क्योंकि NaOH ज्यादा है। तो NaOH की फाइनल कंसंट्रेशन क्या होगी? फाइनल कंसंट्रेशन इसके अंदर जल्दी बोलो कितने मोल बचेंगे NaOH के इसके साथ रिएक्शन होने के बाद, वही डिसाइड कर देंगे। तो मेरे पास जो मोल दिखाई दे रहे हैं मेरे को, वो दिखाई दे रहे हैं मेरे पास मोल पहले कितने थे, ml है 0.6 इंटू 10 पावर -2, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, माइनस this, minus कितना होगा देखा जाए तो 1 मल्टीप्लाई बाय 0.3, तो इसका मतलब 0.3 into 10 power -2, this mole minus this mole divided by total volume कितना हो जाएगा 600, यानी 0.6।
तो ये आपके पास नेट कंसंट्रेशन आ जाएगी NaOH की। NaOH की कंसंट्रेशन कितनी आ रही है जल्दी से बोलो, आप इस कैलकुलेशन को करोगे 0.3 डिवाइडेड बाय 0.6 यानी कि 1/2, 10 पावर -2 बाय 2, बोलो यस और नो। और अब आपको मेरी वाली बात याद होगी, pOH 2 और नीचे वाली वैल्यू ऐड होती है प्लस log 2, तो आप बहुत आसानी से बोल सकते हो। कैलकुलेशन अब आपके हाथ में 2.3 pOH है, pOH 2.3 है तो pH क्या हो जाएगा आपके पास, जल्दी से बोलो। 3 माइनस करा 14 में से 11.7, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये आपने दो एग्जाम्पल कर लिए। थर्ड एग्जाम्पल CH3COOH plus NaOH, दोनों के आपने इस तरह से लिया 10 पावर -2 m 300 ml और 10 पावर -2 m 300 ml। तो अब बताइए pH क्या होगी, जल्दी से बोलो। इस जगह एक ही चीज बचेगी लास्ट में, क्योंकि दोनों के मोल बराबर है, वो क्या बचेगा CH3COONa। तो ये एक तरह से क्या होगा, सिर्फ सॉल्ट है, ओनली सॉल्ट बचेगा कंटेनर में। और सॉल्ट की pH कैसे निकालेंगे, क्योंकि ये कौन सा सॉल्ट है, एसिडिक या बेसिक, देखा जाए तो बेसिक, क्योंकि strong base weak acid salt है। तो जब strong base weak acid salt होता है तो पहले OH कंसंट्रेशन निकलती है, और OH कंसंट्रेशन कैसे निकलती है, KH multiply by C। KH की वैल्यू हो जाएगी आपके पास KW upon Ka multiply by C इस जगह, क्योंकि वीक एसिड है। और KW की वैल्यू क्या होती है जल्दी से बताओ, इस जगह KW की जगह वैल्यू क्या हो जाएगी 10 की पावर -14, C की वैल्यू क्या होगी आपको निकालना पड़ेगा, Ka की वैल्यू क्या दे रखी है CH3COOH के लिए, सोच के बताओ। 4 पॉइंट नहीं, यहां दे रखी है आपको 10 की पावर -4.7 Ka की वैल्यू। अब C की वैल्यू निकालनी है आपको, C की वैल्यू निकालना आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, मल्टीप्लाई बाय C। तो C where C क्या है यहाँ पर, C की वैल्यू निकालेंगे आप यहां से, बताओ इनके कितने मोल थे, ठीक है। एक तरह से देखा जाए तो CS दोनों यहां पर दोनों 100% कंज्यूम होंगे, दोनों 100% कंज्यूम होके इसमें कन्वर्ट होंगे। तो बताइए इनमें से किसी के भी मोल ले लो, किसी के भी ले लो, बात बराबर है। तो कितना हो जाएगा 0.3 इंटू 10 पावर -2 मोल हो गए, डिवाइडेड बाय टोटल वॉल्यूम कर दो 600 यानी 0.6। तो यहां पर C की वैल्यू, ये आपके पास C की वैल्यू है, C को यहां रखेंगे, OH की कंसंट्रेशन आएगी अंडर रूट में, उसको सॉल्व करेंगे pOH आएगा, pOH को सॉल्व करेंगे pH आ जाएगा। थोड़ी सी कैलकुलेशन रहेगी लेकिन कर सकते हो आप, कर सकते हो, बस यहां आपको पकड़ना है। तो चलिए ये आपके पास हो गया एक और पॉइंट। अब आगे एक और पॉइंट हमारे पास आ सकता है, और वो है, बहुत अच्छा पॉइंट ले रहा हूं मैं, एग्जाम्पल नेक्स्ट नंबर का कौन सा होगा, फोर्थ। अगर आपने NaOH ले लिया, ध्यान से सुनिएगा, और इस बार मैंने ये लिया है 2 × 10⁻³ m और 10⁻² m और 300 ml, और यहां लिया है 1 × 10⁻² m और ये लिया है 300 ml। अब कहना ही क्या, अब तो सीधा समझ में आ गया आपको। देखो ध्यान से सुनना, एसिड की क्वांटिटी बेस से जस्ट डबल है, तो ऐसे कंडीशन में जब सॉल्ट बनेगा, हमेशा सॉल्ट प्लस वाटर जो भी बनेगा, तो सॉल्ट हमेशा इसके ही बराबर होगा और इसकी सॉरी बनने वाला सॉल्ट CH3COOH के बराबर होगा, यस और नो, क्योंकि इसके मोल डबल है। मान लीजिए इसके मोल x है तो इसके कितने हैं 2x, reaction हो जाएगी, ये कितने बचेंगे x 0 और ये कितने बचेंगे x। तो इस तरफ की कंडीशन में वेन हम क्या लिखेंगे, when mole of weak acid is 2 times of strong base, तब आपके पास क्या होगा, एक तरह से pH की वैल्यू क्या हो जाएगी, pKa plus log salt upon acid। बोलो हाँ या ना। तो ध्यान से देखना इधर बेटा, इधर ध्यान से देखना, सॉल्ट अपॉन एसिड, और सॉल्ट कितना है x और एसिड बचा हुआ एसिड भी कितना है x, तो ये कितना हो जाएगा log 1, तो यहाँ pKa की वैल्यू pH के बराबर आ जाएगी। बोलो आएगी या नहीं आएगी? आएगी। तो यहां ऐसा मैं आपको बोल रहा हूं, तो मैं एक कंसेप्ट बना रहा हूं, क्या बना रहा हूं इस जगह, उस चक्र को आप समझने की कोशिश करना। हटा दूं मैं ये, इसको लिखना है, लिख लिया। अब मैं क्या कंसेप्ट बना रहा हूं कि आपके पास देखिए यहां पर CH3COOH है और यहां पर CH3COONA है। समझिएगा, अगर इसके मोल x है और इसके मोल y है, S equal to Y, तो बताओ pH क्या होगा? क्या pKa के बराबर नहीं होगा? सॉल्ट अपॉन एसिड, सॉल्ट और एसिड दोनों बराबर है, x equal to y this। दूसरी तरफ अगर x is equal to 10y हो तो सॉल्ट की क्वांटिटी क्या है, एक तरह से किसकी क्वांटिटी ज्यादा है, एसिड की, तो pH क्या हो जाएगा इस जगह, pH equal to pKa minus 1 हो जाएगा, क्योंकि आपके पास इस जगह कौन ज्यादा है, सॉल्ट अपॉन एसिड, एसिड ज्यादा है, x की वैल्यू 10y के बराबर है। और दूसरी तरफ y equal to 10x हो रहा है, यानी सॉल्ट ज्यादा है, तो pH equal to क्या हो जाएगा, pKa plus 1। बोलो यस और नो। तो क्या ये चार्ट आपको समझ में आ गया? आ गया। अब इसी तरह से मिलता जुलता एक और सिमिलर चार्ट मैं आपको बता रहा हूं।
इसमें एक और चीज ऐड कर सकते हैं, पता है क्या ऐड कर सकते हैं? अगर x और y, चलिए नहीं यहां नहीं करेंगे अपन, एक और चार्ट बनाएंगे, ध्यान से देखिएगा। हमने लिया CH3COOH और ले लिया NaOH, ये हमने x लिया है, यहां y लिया है, और हमने जो x लिया है वो एक तरह से 2y ले लिया। तो क्या ये केस और ये केस सेम है या नहीं है? पहले तो ये बताओ, ये केस और ये केस सेम है या नहीं है? है, क्योंकि आपने जैसे ही x को 2y लिया रिएक्शन होगी, CH3COOH और CH3COONa बनेगा और दोनों के मोल क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे। यहां पर भी वही बराबर थे, तो ये केस और ये केस सेम हुआ। तो यहां आपके पास pH equal to क्या हो जाएगा? pKa। बोलो यस और नो। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि इन दोनों की आपस में रिएक्शन होगी या नहीं होगी? होगी। और क्या बनेगा? वीक, क्या बचेगा? Weak acid and strong, weak acid and conjugate salt. और किस रेशियो में रहेगा? बराबर बराबर, क्योंकि आपने ये डबल लिया है। मान लो ये 1 लिया है तो ये 2 लिया, तो 2 लेते ही आपके पास क्या बचेगा? ये 1 बचेगा और बनने वाला 1 कॉन्जुगेट बन जाएगा। क्लियर है? तो अब आप मेरी मदद करिए, इस जगह मैं ये वाला केस और लेना चाहता हूं, तो x की वैल्यू क्या लूं मैं कि मेरा काम चल जाए? 11y। X की वैल्यू मैं 11y ले लूंगा एक, तो क्या होगा? क्या सही है? अगर x की वैल्यू मैंने 11y ले ली, समझना, तो एक y उसका खत्म हो गया, किसका? CH3COOH का। तो बचेगा क्या आपके पास? लिया तो आपने x बहुत ज्यादा है, तो इस जगह आपके पास ये वही वाला केस हो जाएगा, pH equal to क्या हो जाएगा? pKa minus 1। ध्यान से देखिएगा, बोलो यस और नो। अब इधर देखो, ये वाला केस लेना चाहता हूं मैं +1, तो यहां पर लेना तो मुझे x ही ज्यादा होगा हमेशा, तो यहां क्या ले लूंगा मैं? x की वैल्यू क्या लेना चाहता हूं जिससे ये काम चल जाए मेरा। मुझे क्या लेना चाहिए था पता है यहां पर कि ये इस जगह जो बनने वाला सॉल्ट है वो 10 टाइम्स ज्यादा हो, तो मुझे लेना चाहिए था 11, x की जो वैल्यू है 11y by 10। बोलो क्या बोलते हो? एक बच जाएगा। तो ये वही वाला केस हो जाएगा जो यहां है। तो इस जगह pH की वैल्यू क्या हो जाएगी? pKa plus 1। कोई दिक्कत आ रही है आपको समझ में? तो यहां हमारे पास थोड़ा सा हमारा IQ काम कर जाए, बाकी हम यूं ले जाएंगे क्वेश्चंस को। आ रहा है समझ में? उतारो।
मान लीजिए एज it is हमने एक और एग्जांपल लिया, NH4OH के ले लिया X और NH4Cl के क्या ले लिया हमने Y, और इस जगह भी हमने गेम चालू कर दिया X equal to Y। तो बताओ pH क्या होगा? इस जगह pH मत निकालो, पहले pOH निकालो, और pOH क्या होगा? pKb plus log salt upon base, 1 आ जाएगा, दोनों बराबर हैं, x बराबर y, तो बस कुछ भी नहीं, pOH equal to क्या हो जाएगा? pKb, yes और नो। दूसरी तरफ अगर x की वैल्यू आपने यहां पर 10y रख दी, यानी बेस ज्यादा है, और एक तरफ y की वैल्यू 10x रख दिया आपने, तो इस जगह दोनों जगह क्या होगा, यहां y ज्यादा है यानी सॉल्ट ज्यादा है, तो pOH equal to pKb plus salt upon base यानी कि 1 आएगा, और यहां पर pOH plus log salt upon base, यहां पर बेस ज्यादा है और कितने टाइम ज्यादा है 1/10, तो यहां 1/10 होते ही ये वैल्यू क्या आ जाएगी -1, pOH की वैल्यू हो जाएगी pKb -1। तो क्लियर है। अब इस तरफ देखते हैं, हमने मान लीजिए ये x मोल है और ये किसके हैं मोल है, इसके कितने लिए y, x equal to y लेना ही बेवकूफी है, क्या लेना चाहिए बफर बनाने के लिए, x equal to 2y, ये वही वाला केस हो गया, pOH equal to क्या हो जाएगा इस जगह pKb, बोलो होगा या नहीं होगा। इस जगह ये वाला केस बनाने के लिए मुझे क्या चाहिए, ये वाला, जब मेरे को pKb plus 1 यानी मुझे OH तो ज्यादा चाहिए, ये बात तो तय है, OH तो हम NaOH4OH इन दोनों में हमेशा रिएक्शन होती है, NH4OH plus HCl आपस में रिएक्शन करके क्या बनाएंगे NH4Cl plus H2O। तो आपको क्या रखना है ज्यादा, हमेशा ये ज्यादा रखना है। तो x की वैल्यू आपको क्या रखनी है कि आपके पास इस जगह जो बन रहा है वो सॉल्ट ज्यादा रहे, तो सॉल्ट ज्यादा रहे इसका मतलब HCl भी अच्छी खासी क्वांटिटी में रखना पड़ेगा आपको। तो यहां मेरे पास x की वैल्यू क्या होनी चाहिए, x की वैल्यू होनी चाहिए 11y upon 10, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, यानी x की वैल्यू ज्यादा होगी हमारे पास, हमारा काम वैसे ही चल जाएगा, 11y upon 10। अपने आप आप कैलकुलेशन करेंगे, pOH equal to क्या हो जाएगा pKb plus 1 आएगा। और अगर हमें ये वाला केस बनाना है तो बताइए यहां पर हम क्या करेंगे, x की वैल्यू क्या रख देंगे, सीधा सीधा 11y, very good 11y। तो जैसे ही हमने रखा तो pOH equal to क्या हो जाएगा pKb -1, 1। तो क्या आपको ये सारे चार्ट क्लियर हो गए? बोलो यस और नो, तो लिखिए इसको। अब बात करते हैं हम बफर रेंज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हेडिंग डाल लीजिए बफर रेंज। देखो बफर रेंज को कैसे समझोगे आप, ध्यान से सुनना। इतना तो जानते हो बफर, जो भी बफर हमारे पास सॉल्यूशंस होता है वो उसमें एसिड और बेस दोनों होने चाहिए। तो अगर आपने एसिड ज्यादा मिला दिया तो भी बिगड़ जाएगा और बेस ज्यादा मिला दिया तो भी बिगड़ जाएगा। दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल क्वांटिटी में होने चाहिए। तो अगर आप यहां पर देखना चाहते हैं तो एसिडिक बफर की बात कर रहा हूं मैं, एसिडिक बफर जो कि अपने आप में किससे मिलके बना रहता है, मैं बात कर रहा हूं सॉल्ट अपॉन एसिड रेशियो। ये जो सॉल्ट अपॉन एसिड रेशियो होना चाहिए ये 1/10 टू 0 और 0 टू 10/1 ये रेशियो में रहना चाहिए। यानी ये रेशियो नहीं, सॉरी 1/1, इस जगह 1/1 है तो ये बेस्ट बफर होगा। इसका मतलब क्या है, जितना सॉल्ट है उतना ही एसिड है, क्योंकि सॉल्ट के अंदर क्या होगा, एसिड का कॉन्जुगेट आयन होगा जो कि अपने आप में किसका काम करेगा, बेस का काम करेगा। तो बेस और एसिड बराबर होगा एक तरह से। तो ये बेस्ट है, इस जगह बेस्ट है। ये इसकी कौन सी लिमिट होगी, लोअर मिनिमम वैल्यू, इससे ज्यादा मिनिमम होती बिगड़ जाएगा बफर। और ये क्या होगी, हायर वैल्यू, हायर वैल्यू। तो लोअर वैल्यू इससे कम पे भी बफर नहीं है और इससे ज्यादा पे भी बफर नहीं होगा। Is that clear?
दोनों बराबर होंगे तो न्यूट्रल बफर हो जाएगा।
नहीं बेटा, इस जगह आपके पास क्या हो जाएगा, आपका क्वेश्चन ये रहेगा, इस जगह पीएच की वैल्यू क्या हो जाएगी, pKa plus log salt upon acid यानी 0। तो बफर तो अभी भी एसिडिक है क्योंकि pKa की वैल्यू 7 से कम है, है या नहीं है, एसिडिक है, लेकिन इस जगह दोनों बराबर है पक्का। और इस जगह आपके पास पीएच की वैल्यू क्या हो जाएगी, pKa -1, और यहां पीएच की वैल्यू क्या हो जाएगी, pKa plus 1। समझ में आ रहा है? तो आपके पास पीएच रेंज क्या हो जाएगी, एक तरह से पीएच रेंज क्या हो जाएगी, pKa plus -1। समझ में आ रहा है? या आपके पास क्या हो जाएगी, pKb, अगर बेसिक होता तो माइनस प्लस, बात तो बराबर है। ये आपके पास एक तरह से pKb minus plus 1, कोई डाउट? तो ये देखा जाए तो ये हमारे पास प्लस माइनस ही लिख दो, बस यहां पर पीओएच रेंज लिख दो, बाद में पीएच रेंज निकल जाएगी 14 में से माइनस करके। तो क्लियर है कंसेप्ट, ये एसिडिक के लिए और ये बेसिक के लिए, for acidic buffer, for basic buffer.
Clear है कंसेप्ट्स? लिखो इसको जल्दी से। अब बात आता है अलग पॉइंट हमारे पास, और वो है हेडिंग बफर कैपेसिटी। हेडिंग डाल लीजिए buffer capacity. Buffer capacity, buffer capacity का मतलब कौन सा बफर अच्छा है कौन सा बेकार है वो बताना। तो हम उसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो अगर किसी बफर को बिगाड़ना हो तो उसके अंदर क्या मिलाने पड़ेंगे? एसिड या बेस के मोल मिलाने पड़ेंगे, और जितने ज्यादा मोल मिलाने पे बिगड़ेगा उतना ही बफर अच्छा होगा, ठीक है ना। तो बफर कैपेसिटी क्या होगा? It show, लिखो definition, it show required, it is the, या it is the required, लिख लीजिए, it is the required mole of strong acid और strong base for change of unit pH and unit volume, unit volume. समझ में आ रहा है? यानी आपके लिए बफर कैपेसिटी कैसे निकालोगे? आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो buffer capacity, mole of acid जो मिला रहे हो या फिर मोल ऑफ बेस जितने मिला रहे हो, उससे आपके पास जो पीएच चेंज हुई है, delta pH multiply by volume of buffer solutions, क्योंकि मैंने यूनिट बोला है दोनों, तो दोनों का डिवाइड आएगा, वॉल्यूम ऑफ Buffer Solutions. हाँ या ना? क्लियर है? तो ये हमारे पास हो गया बफर कैपेसिटी। मान लीजिए किसी कोई Buffer Solution है, एग्जांपल ले रहा हूं, और इसका 2 लीटर मैंने ले रखा है। कितना ले रखा है? 2 लीटर, ठीक है। इसमें मैंने HCl के 10 मोल मिला है, 10 नहीं चलो 4 मोल मिला है मैंने। यहां pH मान लीजिए इस जगह 3 थी, अब HCl मिला है, एग्जाम्पल दे रखा है बफर, अभी भी ये 2 लीटर ही रहेगा, लेकिन pH अब इसकी कितनी हो गई? 2 हो गई। तो क्या आप बफर कैपेसिटी बता सकते हो? Find buffer capacity.
जल्दी बता सकते हो इसका आंसर? बहुत आसान है। बफर कैपेसिटी कैसे बताएंगे आप इसकी? बफर कैपेसिटी निकालने के लिए 4 मोल फॉर्मूला आपके पास है ही, 4 mole of acid divided by change of pH 1 और कितने 2, तो ये आंसर आ गया आपके पास 2। Buffer capacity is clear, clear है कंसेप्ट, कोई दिक्कत नहीं है, लिखो इसको। तो देखो बच्चों, हम वापस डिस्कस करने वाले हैं एक और पॉइंट पर कि हमने जो भी पढ़ा है उसमें एक चीज की कमी रह रही है कि बफर की क्या पीएच चेंज होती है या नहीं होती, होती है एसिड और बेस मिलाने में, किस अमाउंट में चेंज होती है वो हम कैलकुलेट करना चाहते हैं। ठीक है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, एग्जाम्पल से ही समझते हैं हम। देखिए मान लीजिए ये एक एग्जाम्पल ले लिया हमने, ठीक है, इस जगह बहुत इजी ले रहा हूं, यहां आपके पास कोई भी एसिड ले लिया आपने CHCCOOH plus CHCCOO minus, इसके मोल ले लिया आपने X और इसके मोल ले लिए Y, ले लिए, ठीक है ना। तो अब बताइए इस जगह पीएच कितनी है इसकी, pH pKa plus log salt upon acid, तो Y upon X लिख दूं मैं, चलेगा। अब इसके अंदर ये तो हमारी शुरुआत वाली पीएच है, इसके अंदर अभी तक आपने कुछ नहीं किया, लेकिन आपने बाहर से HCl मिला दिया। कितना मिला दिया आपने बाहर से HCl के Z मोल मिला दिए, बाहर से आपने NaOH के Z मोल मिला दिए। तो जब आपने HCl मोल मिलाया तो pH क्या होगा? अब pH dash जब तक नहीं मिलाया था तब pH ये थी, अब इधर देखिए pH dash कितना होगा, pKa plus log upon log salt upon acid. Salt हमारे पास Y था, ये HCl ने किसके साथ रिएक्शन की होगी, इसी के साथ, सॉल्ट के साथ, और किसमें कन्वर्ट किया होगा, इसमें, तो इसके साथ रिएक्शन करी होगी, तो एक तरह से y minus Z upon इसको बनाया है तो x plus Z। क्या कहीं कोई दिक्कत आ रही है आपको? सिंपल सा है। इस NaOH ने किसके साथ रिएक्शन करा होगा, x के साथ, तो क्या बनेगा यहां पर pH dash क्या होगा, pKa plus log NaOH ने किसके साथ किया है, एसिड के साथ, और सॉल्ट बनाया तो सॉल्ट तो बढ़ेगा और एसिड क्या हो जाएगा, कम, तो एक तरह से सॉल्ट बढ़ेगा तो y plus z upon x minus z। कहीं कोई दिक्कत ही नहीं है, आ रही है बात समझ में? और तीसरा, अगर आपने डायरेक्ट ही CHCCOOH और मिला दिया, कुछ नहीं करा, कितना मिलाया, Z मिलाया, तो ये तो किसके साथ रिएक्शन करेगा ही नहीं, इसको बढ़ा देगा बस, तो pH dash कितना हो जाएगा, pKa plus log Y upon x plus z, x plus z हो जाएगा। एसिड और बढ़ गया, पहले ही था और ज्यादा मिला दिया, और यहां पर आपने क्या मिला दिया, CH3COO- मिला दिया z मोल, तो क्या बन जाएगा pH dash equal to pKa plus log salt, salt पहले कितना था y, और y plus z upon x, x के साथ तो कुछ हुआ ही नहीं, तो यहां पर बेटा नहीं बेटा, हो ये रहा है कि आपने वीक एसिड के अंदर, वीक एसिड और कॉन्जुगेट सॉल्ट के अंदर क्या मिला है, NaOH मिला है। तो जैसे ही NaOH जाएगा तो वो क्या करेगा, इस सॉल्ट की क्वांटिटी को बढ़ा रहा है, इस वीक एसिड से रिएक्शन करके वीक बेस में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये एक तरह से वीक एसिड में कमी हो गई और वीक बेस जो कि एक तरह से कॉन्जुगेट सॉल्ट का काम भी है उसमें इंक्रीमेंट हो रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं कि बेसिक मीडियम हो जाएगा। बेसिक कब होगा, जब NaOH मिलाया हुआ Z की वैल्यू इस X के बराबर हो जाए, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, Z की वैल्यू अगर X से बराबर हो गई तो ये एक फॉर्मूला क्रॉस, एक सॉल्ट रह जाएगा, सॉल्ट की pH का फॉर्मूला आपको मालूम है, कौन सा सॉल्ट होगा, स्ट्रॉन्ग बेस वीक एसिड का सॉल्ट होगा, तो निकाल लेंगे। और अगर आपने इससे भी ज्यादा मिला दिया, किससे, X से भी ज्यादा मिला दिया, तो फिर बचे हुए NaOH से निकाल लेना, डायरेक्ट NaOH की कंसंट्रेशन निकाल के डायरेक्ट OH की कंसंट्रेशन मिल जाएगी। समझ में आ रहा है? तो एक तरह से आपने ये शुरुआत वाली pH थी, ये फाइनल वाली pH है। क्या आप डेल्टा pH निकाल सकते हो? हाँ, डेल्टा pH निकाल के आप क्या करो, जितने मोल एसिड के दिए divided by delta pH divided by V, buffer capacity भी निकाल सकते हो, हर कुछ कर सकते हो। तो चलिए इसको लिखें आप। वाह यार, देखो ये एक एग्जांपल है आईआईटी के लिए। Calculate the amount of ammonia and ammonium chloride in gram per litre में आपको निकालना है। To prepare a buffer solution of pH 9 चाहिए, when total concentration of buffering reagent is 0.6 mole per litre है और pKb इतना दिया है। तो पहले आप क्या करो, सबसे पहला काम pOH कितना है, 14 माइनस 9 यानी कि 5। दूसरा पॉइंट, pOH का फॉर्मूला क्या होता है, हेंडरसन इक्वेशंस क्या होती है आपके पास, pKb plus log salt upon base. बोलो यस और नो। तो यहां आपके पास इसकी वैल्यू दे रखी है 5 pOH, 4.7 pKb plus log salt upon, मान लीजिए ये x है सॉल्ट के और बेस के कितने हैं y। तो जब ये मेरे पास 4.7 उधर जाएंगे तो कितना बचेगा 0.3, 0.3 यानी कि देखा जाए तो log 2, log 2 यानी कि हमारे पास ये हो जाएगा log 2 is equal to log x upon y। समझ में आ रहा है? ये log से log cut गया, तो हमारे पास क्या हो जाएगा एक तरह से x upon Y की वैल्यू क्या आ जाएगी 2। बोलो होगी या नहीं होगी? अच्छा एक और चीज कहीं ना कहीं हमारे पास दे रखी है x upon y equal to 2, यानी कहीं ना कहीं हमारे पास क्या हो रहा है x equal to 2y, तो x equal to 2y हमारे पास हो चुका है। और एक और पॉइंट है, इन 1 लीटर, अगर 1 लीटर के अंदर हम बात करें तो टोटल मोल कितने हैं, टोटल मोल कितने रहेंगे आपके पास 0.6। और देखा जाए तो हमारे पास क्या है x plus 2y equal to, एक तरह से x plus x equal to 2y, तो एक तरह से देखा जाए तो 2y plus y equal to कितना हो जाएगा 0.6, तो y की वैल्यू क्या आएगी आपके पास जल्दी से बताओ 0.2। तो हमारे पास दोनों के मोल आ गए, किसके मोल आ गए NH4Cl के भी आ गए, क्योंकि NH4Cl के कितने हैं हमारे पास जल्दी से बताओ, NH4Cl यानी कि 2y, यानी कि आपके पास कितने आएंगे 0.4 मोल पर लीटर। और अमोनिया के कितने हैं हमारे पास मोल NH3, NH3 अपने आप में NH3 NH4OH वही काम करता है, NH3 और NH4OH meaning same ही। तो यहां पर हमारे पास कितने 0.2 मोल पर लीटर। अब पर लीटर है, इसको क्या करना है आपको ग्राम में चेंज करना है, तो 0.4 मल्टीप्लाई बाय अमोनियम क्लोराइड का मोलर मास लिख लीजिएगा, ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास ग्राम पर लीटर में, बस मोलर मास से मल्टीप्लाई करना है, 0.2 multiply by molecular weight of ammonia जो कि 17 है, 17 है ग्राम पर लीटर, क्योंकि उसने ग्राम पर लीटर में पूछा है। तो क्या आप कर सकते हो ये क्वेश्चन? इजी है, करो इसको।